तो वेलकम बेटे, हम लोग पढ़ रहे हैं प्लस टू एनसीईआरटी का second chapter sexual reproduction in flowering plants. ठीक है, अब तक हम लोग क्या कुछ कवर चुके हैं, जो हमारा चैप्टर का बेसिक पोर्शन है, ठीक है, या जो मेजर हिस्सा जो है हम चैप्टर का कवर कर चुके हैं। ठीक है, हम लोगों ने क्या देखा, फ्लावर की बेसिक स्ट्रक्चर देखी, उसके बाद हमने मेल पार्ट को समझने की कोशिश की, ठीक है, उसके बाद में पॉलन ग्रेन हम समझ, हमने समझा, ठीक है, किस टाइप से उसका फॉर्मेशन होता है वो भी समझा, ठीक है, उसके बाद में हमने फीमेल पार्ट को समझने की कोशिश की और उसके बाद में क्या किया, हमने अच्छे से जो फीमेल पार्ट के अंदर फीमेल गैमेटोफाइट है, ठीक है, उसको भी समझने की कोशिश की। देन हमने उसके बाद पॉलिनेशन देखा, ठीक है, और पॉलिनेशन के बाद में हमने क्या देखा, डबल फर्टिलाइजेशन और एम्ब्रियो को समझने की कोशिश की, ठीक है। अब हम लोग चैप्टर के आखिरी हिस्से के अंदर पहुँच चुके हैं, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, एक या फिर दो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इस चैप्टर को कवर कर लेंगे। तो आइए हम लोग पढ़ते हैं सीड्स के बारे में, ठीक है। सीड्स, जो सीड्स हैं ये क्या होते हैं, ये फाइनल प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है, या फिर एंड रिजल्ट होता है किसका, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एंड रिजल्ट होता है, क्योंकि हमें पता है कि जब पोलन ट्यूब बनती है, ठीक है, एम्ब्रियो बनता है, तब होता क्या एक्चुअल के अंदर कि सीड्स बन जाते हैं, ठीक है। और एक्चुअल के अंदर सीड्स कैसे बनते हैं, जो ओव्यूल होते हैं, ध्यान से बात सुने, जो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल हैं, जो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल जो होते हैं, फर्टिलाइज्ड ओव्यूल जो हैं यही क्या होते हैं, Seed होते हैं। फर्टिलाइज्ड ओव्यूल जो होते हैं यही Seed होते हैं, ठीक है। और ओवरी जो होती है, जो ओवरी होती है वो क्या होती है, वो फ्रूट का फॉर्मेशन करती है, ठीक है, या फिर हम बेसिकली बोलें तो फ्रूट वॉल का फॉर्मेशन कौन करता है, ओवरी करती है, ठीक है। और फ्रूट के अंदर जितने भी सीड्स होते हैं वो कैसे बनते हैं, वो ओव्यूल से बनते हैं, एक्चुअल के अंदर फर्टिलाइज ओव्यूल से बनते हैं, ठीक बेटे। हम लोग Seed की बात करते हैं बेसिकली, जो Seed क्या है, फाइनल प्रोजेक्ट, फाइनल प्रोडक्ट है या फिर एंड प्रोडक्ट है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, ठीक है। जो Seed होते हैं, जो Seed होते हैं बेसिकली इनके पास होता क्या है, एक्चुअल के अंदर Seed के पास क्या होता है, Seed कोट होता है। Seed कोट, Seed कोट क्या है, वो इंटेगुमेंट्स हैं जो कि ओव्यूल के अंदर प्रेजेंट थे, आउटर इंटेगुमेंट, इनर इंटेगुमेंट। लेकिन Seed के अंदर हम लोग क्या बोलते हैं, आउटर इंटेगुमेंट को हम लोग टेस्टा बोल देते हैं, टेस्टा, ठीक है। ये क्या है, ये आउटर इंटेगुमेंट है, आउटर इंटेगुमेंट है। और जो टैगमेन है, जो है टैगमेन, वो क्या है, वो इनर इंटेगुमेंट है, ठीक है। तो क्या है, इनर इंटेगुमेंट है, इनर इंटेगुमेंट, इनर इंटेगुमेंट, ठीक है। तो Seed कोट जो होता है Seed के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है, प्रोटेक्शन के लिए उसकी, उसके क्या होता है, प्रोटेक्शन के लिए क्या होता है, Seed कोट प्रेजेंट होता है। देन Seed के अंदर क्या होते हैं, कॉटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं। क्या होते हैं, कॉटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं, कॉटिलिडन्स। अगर वो डाइकॉट है, अगर जो Seed हम लोग देख रहे हैं, ठीक है, या कोई भी Seed देख रहे हो, अगर वो डाइकोट का है तो उसके अंदर क्या होंगे, दो कॉटिलेडन प्रेजेंट होंगे, ठीक है। और क्या होगा उसके अंदर, अगर वो मोनोकॉट हुआ तो उसके अंदर एक ही कॉटिलेडन प्रेजेंट होगा, ठीक है। जो कॉटिलेडन है इसके अलावा इन जो Seed है उसके अंदर क्या होगा, एम्ब्रियो, ठीक है, क्या होगा, एम्ब्रियो होगा, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि एम्ब्रियोनल एक्सिस होगा। क्या होगा, एम्ब्रियोनल एक्सिस होगा, ठीक है बेटे। तो Seed के अंदर ये तीन बातें होनी बहुत जरूरी होती हैं, ठीक है। एनसीईआरटी के अंदर भी यही बात लिखी है कि जो Seed के अंदर बेसिकली तीन स्ट्रक्चर पाई जाती हैं, Seed कोट, कॉटिलेडन्स और एम्ब्रियोनल एक्सिस, ठीक है। मान लीजिए आप लोग क्या कर रहे हैं कि जो मूंगफली आपने देखी होगी, ठीक है, ग्राउंडनट जो आपने देखा होगा, उसके अंदर क्या होता है, जब हम लोग मूंगफली को तोड़ के हम लोग क्या करते हैं, अंदर से दाना निकाल लेते हैं। तो जब दाने को हम लोग तोड़ते हैं, ठीक है, दाने के ऊपर का जो हम क्या करते हैं, ब्राउनिश जो कवर होता है उसको उतार देते हैं। उसके बाद में हम लोग दाने को इस टाइप से दो बराबर भागों में तोड़ सकते हैं, ठीक है, दो बराबर पार्ट्स के अंदर, इक्वल पार्ट्स के अंदर उसको अलग किया जा सकता है। तो वो जो दोनों अलग पार्ट्स हैं, ठीक है, वो जो दोनों अलग पार्ट्स हैं वो एक्चुअल के अंदर क्या है, वो कॉटिलेडन्स हैं। क्या है वो, कॉटिलेडन्स हैं, दो कॉटिलेडन है, इसलिए जो ग्राउंडनट है वो क्या है, डाइकोटिलेडन है, ठीक है। और वो जो दोनों पार्ट हैं कॉटिलेडन के, एक पॉइंट लाइक स्ट्रक्चर जो कि एकदम एक टिप पे प्रेजेंट होती है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें कि अगर ये ग्राउंडनट का डायग्राम बनाए हम, ठीक है, तो ग्राउंडनट के डायग्राम के अंदर हमें इस टाइप से कुछ शो होगा। तो उसके अंदर क्या होगा, बीच में ये दो कॉटिलेडन हमेशा होंगे। अगर हम इन दोनों कॉटिलेडन को अलग कर देते हैं, अलग कर देते हैं, तो ये हमें पता लगेगा कि यहाँ से जुड़े हुए थे, एक टिप से जुड़े हुए थे, और ये जो टिप है यही एम्ब्रियो होता है एक्चुअल के अंदर। ये क्या होता है, एम्ब्रियो होता है, ठीक। तो Seed के अंदर बेसिकली तीन स्ट्रक्चर पाई जाती हैं, कौन कौन सी, Seed, Seed कोट और कॉटिलेडन, ठीक है। सॉरी, Seed के अंदर क्या होता है, Seed कोट होता है, कॉटिलेडन होता है और एम्ब्रियोनल एक्सिस उसके अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक बेटे। और जो एक्चुअल के अंदर कॉटिलेडन होते हैं, जो कॉटिलेडन होते हैं इनके पास क्या होता है, रिजर्व फूड मटेरियल होता है। क्या होता है, रिजर्व फूड मटेरियल होता है। कॉटिलेडन के पास में क्या होता है, रिजर्व फूड मटेरियल होता है, ठीक है। अब जब तक Seed जर्मिनेट करता है, जब Seed जर्मिनेट करता है तो उसके अंदर तब तक लीफ नहीं आती है, ठीक है। एक्चुअल के अंदर जब Seed जर्मिनेट करना शुरू करता है तो शुरू के अंदर उसके अंदर लीफ थोड़ी ना होती है, तो उसको जो न्यूट्रिशन है वो कहाँ से मिलेगा, वो किससे मिलेगा, वो कॉटिलेडन से मिलेगा, क्योंकि इसके पास क्या होता है, रिजर्व फूड मटेरियल होता है। रिजर्व फूड मटेरियल क्या होता है, कॉटिलेडन के पास में प्रेजेंट होता है, ठीक है। और उससे उसको क्या मिल जाता है, फूड मिल जाता है, समझ आई बात, ठीक है। और रिजर्व फूड मटेरियल होने के कारण ही जो कॉटिलेडन होते हैं वो क्या होते हैं, स्वॉलन होते हैं। क्या होते हैं, थोड़े फूले हुए होते हैं, ठीक है, स्वॉलन होते हैं, फ्लैशी स्ट्रक्चर हम बोल सकते हैं, ठीक है। स्वॉलन नहीं बोलेंगे हमें, हम इसे क्या बोल सकते हैं, स्वॉलन बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो ग्राउंडनट है उसके अंदर हम लोग इसको इजीली समझ सकते हैं, ठीक है। क्या होते हैं वो, स्वॉलन स्ट्रक्चर्स होती हैं, समझ आई इतनी बात, क्योंकि उसके अंदर क्या होता है कि काफी ज्यादा फूड मटेरियल जो होता है वो रिजर्व होता है, ठीक बेटे। अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं कि जो हमने पढ़ा है कि जो एंडोस्पर्म है, जो एंडोस्पर्म है, ठीक है, इसको हमने लास्ट कुछ एक लेक्चर के अंदर भी बात की थी कि जो Seed है, अगर तो उसके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट है, अगर तो उसके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट है, ठीक है। अब एंडोस्पर्म आपको पता होना चाहिए, एंडोस्पर्म अगर उस Seed के अंदर प्रेजेंट है तो हम उसे क्या बोलेंगे, उसे बोलेंगे हम एल्बुमिनस Seed. क्या बोलेंगे, एल्बुमिनस Seed बोलेंगे, ठीक है। एल्बुमिनस Seed बोल सकते हैं या फिर एंडोस्पर्मिक Seed बोल सकते हैं। और अगर उसके अंदर एंडोस्पर्म एब्सेंट है, अगर उसके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट नहीं है, तब हम लोग उसे क्या बोलेंगे, एक्स एल्बुमिनस Seed बोलेंगे। क्या बोलेंगे, एक्स एल्बुमिनस Seed बोलेंगे, ठीक है, एल्बुमिनस Seed बोलेंगे, ठीक है। एंडोस्पर्म प्रेजेंट कब नहीं होगा, जब डेवलपिंग एम्ब्रियो उस पूरे एंडोस्पर्म को कंज्यूम कर लेगा, ठीक है। एंडोस्पर्म कब प्रेजेंट नहीं होगा, जब डेवलपिंग एम्ब्रियो, एम्ब्रियो सैक के अंदर जो एंडोस्पर्म होता है उसको पूरा का पूरा कंज्यूम कर लेगा, ठीक है, तब उसके अंदर एंडोस्पर्म नहीं बचेगा, तो उसे हम ex albuminous endo, ex albuminous क्या बोलेंगे, सीड्स बोलेंगे। और कुछ एक के अंदर क्या होता है, जो एंडोस्पर्म होता है उसको डेवलपिंग एम्ब्रियो पूरी तरह कंज्यूम नहीं कर पाता है, तो वैसे जो Seed होते हैं उनको हम क्या बोलेंगे, उन्हें हम बोलेंगे एल्बुमिनस Seed. क्या बोलेंगे हम उन्हें, उन्हें हम बोलेंगे एल्बुमिनस Seed बोलेंगे, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं कि जो वीट है, ठीक है, मेज है, कैस्टर है, वीट है, मेज है, कैस्टर है, जैसे वीट, ठीक है, वीट, मेज, कैस्टर, ठीक है, कैस्टर, ये सारे के सारे किसके एग्जाम्पल हैं, ये एल्बुमिनस सीड्स के एग्जाम्पल हैं, क्योंकि इनके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है, Seed के अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है। और एक्स एल्बुमिनस का एग्जाम्पल क्या है, हम लोग बात करें कि पी जो होता है मटर, ठीक है, इसके अलावा जो ग्राउंड नट होता है, ग्राउंड नट के अंदर आपको जो एंडोस्पर्म है वो नहीं दिखाई देता, तो उसे हम बोल सकते हैं एक्स एल्बुमिनस या फिर नॉन एंडोस्पर्मिक Seed बोल सकते हैं उसे, ठीक है बेटे। अब सुने, लेकिन कुछ एक ऐसे भी सीड्स होते हैं जैसे ब्लैक पेपर, ठीक है, ब्लैक पेपर, ब्लैक पेपर, ठीक है, या फिर बीट जो है, इनके अंदर बेसिकली क्या होता है, ब्लैक पेपर और बीट के अंदर, इनके अंदर जो न्यूसेलस होता है, ध्यान से बात सुने, न्यूसेलस, ठीक है, न्यूसेलस से आपको याद आया होगा कि न्यूसेलस किसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, डेवलपिंग फीमेल गैमेटोफाइट को, क्योंकि फीमेल गैमेटोफाइट के बाहर क्या प्रेजेंट होता है, न्यूसेलस प्रेजेंट होता है, याद आया। तो न्यूसेलस अगर Seed के अंदर प्रेजेंट है तो न्यूसेलस को हम लोग Seed के अंदर क्या बोलते हैं, हम उसे बोलते हैं पेरिस्पर्म। क्या बोलते हैं, पेरिस्पर्म। समझे बात, ठीक है। तो पेरिस्पर्म हम वर्ड किसके लिए यूज करते हैं, ये वर्ड हम यूज करते हैं न्यूसेलस के लिए। एक्चुअल के अंदर रेमिनेंट ऑफ न्यूसेलस जो कि Seed के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, न्यूसेलस जो बच जाता है पार्ट न्यूसेलस का पूरी तरह कंज्यूम नहीं हो पाता है, Seed के अंदर अगर वो प्रेजेंट है तो हम उसे पेरिस्पर्म बोलेंगे, ठीक बेटे।
तो ये हमने क्या है, बेसिक नॉलेज जो है गेन की है। अब इसके बाद में हम लोग कुछ और पढ़ते हैं इसके बारे में कि एक्चुअल के अंदर जो सीड्स होते हैं, ठीक है, उनके अंदर जो Seed कोट होता है, ठीक है, वो कैसे बनता है कि जो ओव्यूल की हमने बात की, ओव्यूल के अंदर जो कवरिंग होती है, इंटेगुमेंट्स होते हैं, वो हार्ड हो जाते हैं। वो क्या हो जाते हैं, हार्ड हो जाते हैं, ठीक है। फर्टिलाइज होने के बाद क्या हो जाते हैं, वो हार्ड हो जाते हैं। और हार्ड होने के क्या करते हैं, वो Seed कोट का फॉर्मेशन करते हैं। Seed कोट को क्या बोलते हैं, आउटर कवरिंग को हम टेस्टा बोल देते हैं और इनर को टेगमेन बोल देते हैं, ठीक बेटे। और जो हम बात करें कि ओव्यूल के अंदर जो माइक्रोपाइल था, ओव्यूल के अंदर जो माइक्रोपाइल प्रेजेंट था, ठीक है, जो क्या कर रहा था, जहाँ से पॉलन ट्यूब एंट्री करेगी, ठीक है, ओव्यूल के अंदर, तो नॉर्मली माइक्रोपाइलर से ही करती है, माइक्रोपाइलर एंड से ही करती है, हमने ये बात भी देखी थी। तो माइक्रोपाइल जो है, जब तक ओव्यूल फर्टिलाइज नहीं हुआ है, ठीक है, तब तक ये पॉलन ट्यूब की एंट्री के लिए होता है। किसके लिए होता है, पॉलन ट्यूब की एंट्री के लिए होता है, ठीक है, उसको गाइड करता है। लेकिन जब ये Seed के अंदर फॉर्मेशन हो जाता है, जो इंटेगुमेंट है वो हार्ड हो जाते हैं, तब माइक्रोपाइल किसके लिए काम करता है, हमने पिछले लेक्चर में भी बात की थी कि माइक्रोपाइलर तब क्या करेगा, एयर और वाटर की एंट्री, एयर और वाटर की एंट्री के लिए क्या करेगा, काम करेगा। क्या करेगा, एयर और वाटर की, एयर के अंदर बेसिकली ऑक्सीजन की एंट्री के लिए क्या करेगा, ये काम करेगा, ठीक है। क्योंकि माइक्रोपाइलर तो एक पोर है ना, माइक्रोपाइलर क्या है एक्चुअल के अंदर एक पोर है, ठीक। तो माइक्रोपाइल से क्या होगा, जब Seed मैच्योर हो जाएगा वहाँ पर ऑक्सीजन की एंट्री होगी और वाटर की एंट्री होगी, ठीक है, ताकि जो Seed है वो जर्मिनेट कर जाए, ताकि जो Seed है वो जर्मिनेट कर जाए। अब Seed के अंदर वाटर कहाँ से आएगा, वो वाटर जो है जब हम उसको जमीन में लगा देते हैं तो जो वाटर है वो उसी माइक्रोपाइलर एंड से लेता है, ठीक है। इसके बाद में जो नेक्स्ट बातें हैं वो हम नेक्स्ट पार्ट में करते हैं। तो आइए Seed के बारे में थोड़ा हम और जानकारी प्राप्त करते हैं, ठीक है, और थोड़ा नॉलेज गेन करते हैं। जो Seed है, हमने बात की कि जो Seed है इसके अंदर जो माइक्रोपाइलर एंड होता है वहाँ से क्या होता है, एक्चुअल के अंदर जब Seed जर्मिनेट कर रहा होता है तब वहाँ से वाटर की एंट्री होगी या फिर एयर की एंट्री होगी, स्पेशली ऑक्सीजन की एंट्री होगी, ठीक है। जब हम Seed को जमीन में लगा देते हैं, जब हम उसको सॉइल में लगा देते हैं, ठीक है, तब वहाँ से क्या होता है, जब Seed को एक्चुअल के अंदर एडिक्वेट टेम्परेचर मिलता है, ठीक है, हम लोग बोल सकते हैं कि उसके लिए जितना टेम्परेचर जरूरी है, ठीक है, या प्रॉपर टेम्परेचर जितना मिलता है उसको, ठीक है, प्रॉपर अगर उसको एयर की सप्लाई होती है, प्रॉपर अगर उसको वाटर कंटेंट मिलता है, तो वो Seed क्या कर जाता है, वो Seed जर्मिनेट कर जाता है। वो Seed क्या कर जाता है, जर्मिनेट कर जाता है, ठीक है। कब जर्मिनेट करेगा, जब उस Seed को प्रॉपर टेम्परेचर मिलेगा, प्रॉपर एयर की सप्लाई होगी, ठीक है, और अगर उस Seed को प्रॉपर वाटर मिलेगा, ठीक है, तो वो Seed जो है वो जर्मिनेट कर जाएगा, ठीक बेटे।
तो इसके अलावा जो Seed है, ठीक है, लेकिन क्या Seed हम लोग देखते हैं, क्या एक्चुअल के अंदर जब Seed बनता है तभी वो जर्मिनेट कर सकता है? तो आंसर है नहीं, ऐसा नहीं होता है। जो Seed होता है वो एक बार बनने के बाद में इनएक्टिविटी की स्टेज के अंदर चला जाता है, ठीक है, इनएक्टिव पीरियड के अंदर चला जाता है, स्टेज ऑफ इनएक्टिविटी, ठीक है, उसे हम लोग बोलते हैं dormancy. क्या बोलते हैं? Dormancy. अब जो dormancy है, ठीक है, Seed dormancy के अंदर चला जाता है, ठीक है। अब dormancy के अंदर जाने के Seed के काफी ज्यादा फायदे हैं, ठीक है। अब मान लीजिए एक कंडीशन कि एक काफी बड़ा एक पेड़ है, काफी बड़ा एक ट्री है, वहां पर क्या है कि ट्री के जो फ्रूट्स हैं वो मैच्योर हो रहे हैं और जमीन पे गिर रहे हैं, उसके अंदर सीड्स भी होंगे, तो वो Seed उस जो बड़ा ट्री है उसी के नीचे क्या हो जाएंगे, जर्मिनेट कर जाएंगे, ठीक है। तो जब वो Seed जर्मिनेट करेंगे, काफी ज्यादा सीड्स अगर उसी एक प्लांट के नीचे हो जाएंगे तो वो उस पेरेंट प्लांट के साथ में क्या करेंगे, कंपीट करेंगे। क्या करेंगे, कंपीट करने की कोशिश करेंगे। या तो वो जो छोटे प्लांट है वो खत्म हो जाएंगे या फिर बड़ा प्लांट खत्म हो जाएगा, क्योंकि वहां पर क्या हो रहा है, रिसोर्सेज के लिए कंपटीशन हो रहा है, ठीक है। तो उससे बचने के लिए जो सीड्स होते हैं वो dormancy के अंदर चले जाते हैं, ठीक है। ये काफी ज्यादा इंटेलिजेंट फिनोमिना है जो कि प्लांट्स ने अपनाया, ठीक है। इसके अलावा मतलब इसका जो dormancy के अंदर जाने के फायदे क्या हो गए, to avoid competition, to avoid competition, ठीक है। कंपटीशन को अवॉइड करने के लिए क्या हुआ, जो सीड्स हैं वो क्या हो गए, वो dormancy के अंदर चले गए, ठीक है। इसके अलावा जो सीड्स हैं, ठीक है, इसके अलावा जो सीड्स हैं इन्होंने क्या किया, जो नए हम लोग बात करें कि हैबिटेट्स हैं, ठीक है, न्यू हैबिटेट्स के अंदर चले जाते हैं, ठीक है, न्यू हैबिटेट्स ऑक्यूपाई करते हैं, न्यू हैबिटेट्स को एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि एक्चुअल के अंदर प्लांट्स ने भी काफी ज्यादा इंटेलिजेंट वर्क किया है, ठीक है। हम लोग जब भी किसी रोड पे जा रहे होते हैं या हम लोग जब किसी अच्छे मैंगो के प्लांट को देखते हैं तो हम लोग वहां पर येलो कलर का मैंगो जब देखते हैं तो हमारे मुंह में भी पानी आ जाता है, ठीक। तो हम लोगों का मन क्या करता है कि हम उस मैंगो को तोड़ें, उसे खाएं, ठीक है। तो मान लीजिए मैं जा रहा हूँ किसी रोड पे, तो मैंने उस मैंगो के प्लांट से मैंगो देखा और मैंने उसको तोड़ लिया, मैं रोड पे जा रहा हूँ और उसको खा रहा हूँ मैंगो को, ठीक है। मैंने उस जब पूरे मैंगो को खा लिया तब मैंने जो Seed था उसको कहीं पे फेंक दिया ऐसे जाते जाते, ठीक है। तो उससे दो फायदे हो गए, एक तो कंपटीशन अवॉइड हो गया, ठीक है, उसके अलावा जो नया हैबिटेट मिलेगा Seed को, ठीक है, और Seed से नया प्लांट भी तो मिलेगा। तो इससे क्या हुआ कि नए जो हैबिटेट्स हैं वो प्लांट क्या करेगा, एक्सप्लोर कर लेगा, ठीक है। अलग बात क्या होती है कि नेक्स्ट बात जो है उससे क्या होगा, प्रोजेनी का नंबर भी बढ़ेगा, ठीक है, प्रोजेनी हम बोल सकते हैं या फिर जो स्पीसीज है उसका नंबर भी तो बढ़ेगा, ठीक है, प्रोजेनी का नंबर बढ़ेगा, स्पीसीज का नंबर बढ़ेगा। तो ये कुछ एक क्या होते हैं, Seed की dormancy के अंदर जाने के कुछ एक फायदे होते हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि सर्वाइविंग के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या हो जाते हैं, सर्वाइविंग के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है, सर्वाइवल चांसेस जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं, ठीक है। मान लीजिए हमने जो क्रॉप उगाई उसके अंदर सीड्स बनते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर जो Seed, जो ओवरी थी वो मैच्योर हो गई, ठीक है, उसके अंदर Seed भी था, तो जब वो Seed जमीन पे गिरेंगे, अगर उनको अच्छी तरह से, अगर तो उन्हें वाटर या हम लोग बोलें ऑक्सीजन इसकी सप्लाई होगी तो वो जर्मिनेट कर जाएँगे। अगर उन्हें ना मिला तो, अगर उन्हें ना मिला तो वो Seed खत्म हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन Seed अगर dormancy के अंदर चले जाएँगे तो उनके पास सर्वाइवल का चांसेस रहेगा, ठीक है। अगर वो dormancy के अंदर चले जाते हैं, इनएक्टिविटी के पीरियड के अंदर चले जाते हैं, तब उनके पास सर्वाइवल के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, कुछ एक फायदे होते हैं dormancy के अंदर जाने के। अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं कि जो हमारा फ्रूट होता है, ठीक है, एक्चुअल के अंदर जो सीड्स होते हैं वो कैसे बनते हैं, फर्टिलाइज ओव्यूल ही Seed होता है, ठीक है। इसके साथ साथ में जब Seed बनना होता है, ये सारे फिनोमिना के साथ साथ में क्या होता है, इनको छोड़ के कि जो ओवरी होती है, ओवरी की वॉल क्या होती है, मैच्योर होती रहती है, ठीक है, और वो क्या करती है, फ्रूट वॉल को बनाने का काम करती है, फ्रूट वॉल को बनाने का काम करती है, ठीक है, फ्रूट वॉल का फॉर्मेशन करती है। और फ्रूट वॉल को हम क्या बोलते हैं, फ्रूट वॉल को हम बोलते हैं पेरिकार्प। क्या बोलते हैं, पेरिकार्प, ठीक है बेटे। जब Seed बन रहा होता है, ठीक है, Seed जब मैच्योर कर रहा होता है, उसी के साथ साथ में जो ओवरी है उसकी जो वॉल है वो भी क्या कर रही होती है, फ्रूट वॉल का फॉर्मेशन कर रही होती है, क्योंकि हमें पता है कि जो ओवरी है वो क्या बनाएगी, फ्रूट बनाएगी, ठीक। और फ्रूट वॉल को हम क्या बोल देते हैं, फ्रूट वॉल को हम पेरिकार्प बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं हम, फ्रूट वॉल को हम लोग पेरिकार्प बोल देते हैं, ठीक है। अब ध्यान से बात सुनिए कि जो एक्चुअल के अंदर फ्रूट्स हैं, जो फ्रूट्स हैं, ठीक है, उनके अंदर जो फ्रूट वॉल है, या हम लोग सिंपल फ्रूट की बात करें तो वो फ्लैशी फ्रूट हो सकता है या फिर वो ड्राई फ्रूट हो सकता है। जो फ्रूट है वो क्या हो सकता है, फ्लैशी हो सकता है, ठीक है। एक्चुअल के अंदर जो फ्रूट है वो फ्लैशी हो सकता है, जैसे गुआवा, ठीक है, गुआवा, ठीक है, एप्पल, एप्पल का एग्जांपल ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन एप्पल एक और एग्जांपल के अंदर हम यूज करेंगे, एप्पल है, गुआवा है, ठीक है। ये क्या एक्चुअल के अंदर ये फ्लैशी फ्रूट्स हैं, ये क्या एक्चुअल के अंदर ये फ्लैशी फ्रूट्स हैं, ठीक है, थोड़े गूदेदार होते हैं हम बोल सकते हैं, सिंपल लैंग्वेज के अंदर क्या होते हैं, ये थोड़े गूदेदार होते हैं, ठीक है, थोड़े सॉफ्ट होते हैं। लेकिन इसके अलावा क्या होते हैं, कुछ एक फ्रूट जो होते हैं, इसके अलावा जो कुछ एक फ्रूट्स होते हैं, जैसे हम लोग यहाँ पर एक और एग्जाम्पल लिख सकते हैं, मैंगो का एग्जाम्पल लिख सकते हैं, ठीक है, ये क्या है, फ्लैशी फ्रूट्स हैं। लेकिन कुछ एक फ्रूट जो होते हैं वो क्या होते हैं, ड्राई होते हैं, ठीक है, उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, ड्राई फ्रूट्स बोल देते हैं, ठीक है। और ड्राई फ्रूट्स के एग्जाम्पल क्या है, जैसे कैश्यू है, ठीक है, ठीक है, कैश्यू क्या है, ड्राई फ्रूट का एग्जाम्पल है। मस्टर्ड जो है, ठीक है, मस्टर्ड जो है ये क्या है, ड्राई फ्रूट का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये क्या है, कुछ एक एग्जाम्पल्स हैं इसके ड्राई फ्रूट्स के, ठीक है, ये किसके एग्जाम्पल्स हैं, ये ड्राई फ्रूट्स के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। इसके अलावा जो ग्राउंड नट है, हम लोग उसका एग्जाम्पल ले सकते हैं, जो ग्राउंड नट है, जो ग्राउंड नट है, इसका एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं, ठीक है, ग्राउंड नट का। एक बात आप ध्यान रखें, जो एग्जाम्पल्स हैं एक्चुअल के अंदर वो आप एनसीईआरटी के ही यूज करें, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, कैश्यू को हटा देते हैं, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स क्या हैं आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो हमने बात की कि जो ओवरी है वो क्या बनाएगी, फ्रूट को बनाएगी, पेरिकार्प को बनाएगी, और जो फ्रूट है मेनली दो टाइप के हो सकते हैं, ठीक है, फ्लैशी फ्रूट हो सकते हैं या फिर ड्राई फ्रूट हो सकते हैं। फ्लैशी फ्रूट गुआवा है, एप्पल है, ठीक है, मैंगो है, ठीक है। एप्पल का यूज हालाँकि हम लोग एक और एग्जांपल के तौर पे करेंगे, इसको फॉल्स फ्रूट भी बोलते हैं, देखेंगे हम। इसके अलावा जो ड्राई फ्रूट है वो कैसे हैं, वो कौन कौन से हैं, वो मस्टर्ड है, ग्राउंडनट है, ये ड्राई फ्रूट्स होते हैं, ठीक बेटे। अब क्या है कि हम लोग बात करें कि जो सीड्स हैं, ठीक है, सीड्स का जो नंबर होता है, सीड्स का जो नंबर होता है किसके अंदर, फ्रूट के अंदर, वो कितना होता है, जितने ओव्यूल ओवरी के अंदर प्रेजेंट होते हैं उतने ही सीड क्या होते हैं, फ्रूट के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक बेटे। अब क्या होता है कि जो एक्चुअल के अंदर सीड्स ने डिस्पर्स करने का तरीका अपने आप को अपनाया है वो काफी इंटरेस्टिंग फिनोमिना है, ठीक है। जैसे हमने एग्जांपल लिया कि मैंगो को खाने वाला एग्जांपल क्या है, वो भी एक Seed डिस्पर्सल का ही तरीका है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट फिनोमिना है, ठीक है। एनिमल उसको समझ नहीं पाते हैं, लेकिन फिर भी वो हमारे लिए भी फायदा का सौदा है और प्लांट के लिए भी फायदा का सौदा है। तो ये काफी ज्यादा क्या है, अच्छी चीजें हैं जो हमें इस प्लांट से या फिर इन प्लांट से सीखने को मिलती हैं, ठीक है बेटे। अब हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं जो फ्रूट्स होते हैं, जो फ्रूट्स होते हैं, ठीक है, उनके अंदर जब फ्रूट मैच्योर हो जाता है, ठीक है, जब ओवरी एक्चुअल के अंदर फ्रूट बना देती है, तब उसके अंदर जो एसेसरी रिंग्स होती हैं, ठीक है, जैसे हमने बात की कि कोरोला है, ठीक है, कोरोला है, ठीक है, इसके अलावा क्या है, कैलिक्स है, ये झड़ जाती हैं, कैलिक्स जो है ये झड़ जाती हैं जब फ्रूट बन जाता है, कैलिक्स और कोरोला ये झड़ जाती हैं, ठीक है। मोस्ट ऑफ द फ्रूट्स के अंदर यही होता है। लेकिन आपने एग्जाम्पल देखा हो ब्रिंजल का या फिर टोमेटो आप देखते हैं, ठीक है, ब्रिंजल या फिर टोमेटो, तो उसके अंदर हम क्या देखते हैं कि अगर हम लोग एग्जाम्पल की यहाँ से डायग्राम की हेल्प से देखें तो यहाँ पर जो ब्रिंजल है इस टाइप से हम लोग एग्जाम्पल डायग्राम बनाते हैं, ठीक है। तो ब्रिंजल के आप लोग अंदर इस टाइप से देखते हैं तो ये क्या होती है, ये एसेसरी रिंग होती है जो कि फ्रूट बनने के बाद में भी प्रेजेंट होती है। ब्रिंजल और जो टोमेटो है ये एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, बड़े ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं जिसके अंदर फ्रूट बनने के बाद में भी जो कैलिक्स है वो प्रेजेंट रहता है, ठीक है, कैलिक्स यहाँ पर क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है, ठीक है, मतलब एसेसरी रिंग्स जो हैं वो प्रेजेंट रहती हैं। अब एक बात और ध्यान रखें कि जो फ्रूट है अगर उसको बनाने के लिए, फ्रूट को बनाने के लिए सिर्फ ओवरी ही यूज हुई है, सिर्फ ओवरी की वॉल ने ही उसके अंदर कंट्रीब्यूशन किया है फ्रूट को बनाने के लिए, तो वो जो फ्रूट होते हैं वो ट्रू फ्रूट्स होते हैं। वो क्या होते हैं, वो ट्रू फ्रूट्स होते हैं, ठीक है, उन्हें हम सच्चे फल बोलते हैं, ठीक है। और अगर ओवरी के अलावा कुछ एक पार्ट्स जैसे थैलेमस हम बोल सकते हैं, ठीक है, अगर थैलेमस ने फ्रूट को बनाने के अंदर अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, मतलब फ्रूट के अंदर थैलेमस का भी पार्ट है, तो वो क्या हो जाते हैं, वो फॉल्स फ्रूट हो जाते हैं। वो क्या हो जाते हैं, उन्हें हम आभासी फल बोल देते हैं, ठीक है, या फिर फॉल्स फ्रूट बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, फॉल्स फ्रूट बोल देते हैं, ठीक है। मतलब अगर फ्रूट को बनाने के लिए सिर्फ ओवरी ही यूज हो रही है तो वो क्या है, ट्रू फ्रूट है, और अगर उसके अंदर ओवरी के अलावा कोई पार्ट यूज हो रहा है तो वो फॉल्स फ्रूट है, ठीक बेटे।
और यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि अगर हम लोग देखते हैं कि जो फ्रूट्स हैं, ठीक है, एक्चुअल के अंदर जो फ्रूट्स हैं वो फर्टिलाइजेशन के थ्रू बनते हैं। हमने पूरा चैप्टर पढ़ा है, हमने देखा है कि लास्ट के अंदर क्या बन रहे हैं, फ्रूट बन रहे हैं ओवरी से। लेकिन अगर बिना फर्टिलाइजेशन के अगर कुछ एक फ्रूट्स बन जाएं, अगर बिना फर्टिलाइजेशन के कुछ एक फ्रूट्स बन जाएं, तो हम उन्हें क्या बोलते हैं, उन्हें हम बोलते हैं पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। क्या बोलते हैं, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट बोलते हैं, ठीक है। इनके बारे में हम क्या करते हैं, नेक्स्ट पार्ट के अंदर समझने की ट्राई करते हैं। तो आइए थोड़ा और जानते हैं हम पार्थेनोकार्पिक फ्रूट के बारे में। पार्थेनोकार्पिक फ्रूट, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट के बारे में, ठीक है। तो बेटे हमने जैसे बात की कि पार्थेनोकार्पिक फ्रूट क्या है, इसको समझने से पहले हमने क्या देखा कि जो फ्रूट है वो कैसे बनता है, वो फर्टिलाइजेशन के थ्रू बनता है, ठीक है। अगर फर्टिलाइजेशन वहां पर नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन के बिना अगर कोई फ्रूट बन रहा है, ठीक है, अगर फर्टिलाइजेशन के विदाउट कोई फ्रूट बन रहा है तो हम लोग उसे क्या बोलेंगे, उसे बोलेंगे पार्थेनोकार्पिक फ्रूट, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है इसका, जैसे बनाना है, ठीक है, जैसे बनाना। तो एक बात आप ध्यान रखें, आप लोग अपना कॉमन सेंस लगाइए कि जहां पर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, जहां पर फर्टिलाइजेशन हो ही नहीं रहा है, क्या वहां पर सीड्स बनेंगे? नहीं, वहां पर सीड्स नहीं बनेंगे। तो ऐसे फ्रूट्स के अंदर सीड्स भी नहीं होते हैं। ध्यान से बात सुने, जो पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स होते हैं ना, इनके अंदर सीड्स भी नहीं होते हैं, ठीक है। बनाना के अंदर सीड कहाँ पे होता है? अब ऐसा थोड़ा ना होता है कि हम लोग बनाना को काट के और जमीन में लगा देते हैं और हम सोचें कि यहाँ से नया बनाना का प्लांट उगेगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। बनाना का प्लांट को उगाने का तरीका क्या होता है कि एक्चुअल के अंदर बनाना का जो स्टेम होता है, वो एक्चुअल स्टेम जो होता है वो जमीन के अंदर होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, राइजोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, राइजोम, ठीक है। और राइजोम को काट के फिर क्या कर सकते हैं हम, बनाना को आगे लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी हमारी कंट्री के अंदर, हमारे देश के अंदर कुछ एक पार्ट्स ऐसे हैं जहां पर एक्चुअल के अंदर फर्टिलाइजेशन के बाद में जो केला होता है वो बनाते हैं, ठीक है। तो वो जो केला होता है या जो बनाना होता है वो काफी छोटे साइज का होता है, ठीक है। उसके अंदर सीड्स होते हैं, उसको जब हम लोग इस टाइप से काटते हैं, ठीक है, जब उस उसको बनाना को काटा जाता है तो उसके अंदर हम लोग को एकदम बीच के अंदर क्या है, थोड़ी डार्किश स्ट्रक्चर दिखाई देती है। एक्चुअल के अंदर उसके वो सीड्स होते हैं, ठीक है। लेकिन सीड्स के थ्रू अगर हम बोलें कि इनको जर्मिनेट करवा लें, ठीक है, तो वो काफी ज्यादा क्या है, इम्प्रैक्टिकल सी बात हो जाती है, क्योंकि वहां से कई बार जो Seed है वो जर्मिनेट करता भी नहीं है, ठीक है। तो मतलब जो प्लांट है वो बनेगा भी नहीं। तो बनाना का जो फ्रूट है वो क्या है, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट है, ठीक है। और ऐसी प्रोसेस, ऐसी प्रोसेस जिसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, कुछ एक हार्मोन्स का यूज करके, ठीक है, कुछ एक केमिकल सब्सटेंसेस का यूज करके पार्थेनोकार्पिक फ्रूट बनाते हैं, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं पार्थेनोकार्पी। क्या बोलते हैं, पार्थेनोकार्पी, पार्थेनोकार्पी, ठीक है बेटे।
अब आप एक बात बताएँ, क्या पार्थेनोकार्पी से जब हमने बात की कि पार्थेनोकार्पी जब करवाएँगे तो पार्थेनोजेनेसिस से फ्रूट बनेंगे, उसके अंदर सीड्स नहीं होंगे, ठीक। तो अब कुछ क्या है, अब आप लोग मुझे एक बात बताएँ कि एक्चुअल के अंदर ऐसा कौन सा Seed है, अ, हम लोग ऐसे बात करें कि ऐसा कौन सा फ्रूट है जो हम यूज करते हैं डेली, डेली रूटीन लाइफ के अंदर, ठीक है, यूज करते हैं, और अगर हम उसके अंदर पार्थेनोकार्पी को इंड्यूस कर दें, अगर हम लोग उसके अंदर पार्थेनोकार्पी को इंड्यूस कर दें तो वो हमारे खाने लायक बचेगा नहीं, ठीक है। सोचिए ऐसा कौन सा फ्रूट हो सकता है जिसके हम सीड्स खाते हैं, क्योंकि सीड्स नहीं बनते हैं जब पार्थेनोकार्पी करते हैं ना, तब सीड्स नहीं बनते हैं। तो ऐसा कौन सा फ्रूट है? अनार। अनार के अंदर क्या होता है एक्चुअल के अंदर हम लोग सीड्स खाते हैं, है ना, और अगर उसके अंदर हमने क्या किया, पार्थेनोकार्पी को इंड्यूस कर दिया, तो उसके अंदर क्या बच जाएगा, सिर्फ ऊपर वाला लेदरी कोट बच जाएगा, ठीक है, ओवरी का, तो उसके अंदर हम लोग कुछ भी नहीं खा पाएँगे, ठीक है। तो वहाँ पर पार्थेनोकार्पी करने का कोई सवाल नहीं पैदा होता है, कोई फायदा भी नहीं है। अब मान लीजिए कोई तरबूज है, ठीक है, बड़ा वाटरमेलन है, उसके अंदर हम लोग अगर पार्थेनोकार्पी करते हैं तो वहाँ पर हमें फ्रूट तो मिलेगा, बड़ा फ्रूट मिलेगा, ठीक है, और उसके अंदर सीड्स नहीं होंगे। एक्चुअल के अंदर जो बड़े-बड़े होटल्स हैं, फाइव स्टार होटल्स हैं, वहाँ पर क्या किए जा रहे हैं, सलाद के तौर पे, सैलड के तौर पे क्या दिए जा रहे हैं, फ्रूट जो हैं वाटरमेलन दिए जाते हैं, और वो पार्थेनोकार्पी से जो इंड्यूस किए करके, ठीक है, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट होते हैं, सीड्स नहीं होते उसके अंदर, ठीक है, तो उसे हम लोग आराम से खा सकते हैं, ठीक है, विदाउट सीड्स की हम लोग टेंशन लिए। अब क्या है, ये हमने पार्थेनोकार्पी के बारे में कुछ जानने की कोशिश की, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं जैसे कुछ एक जो फ्रूट्स होते हैं, ठीक है, कुछ एक फ्रूट्स होते हैं, जैसा कि हम लोग बात करें वीट की, ठीक है। वीट के अंदर क्या होता है कि जो Seed कोट होता है, ध्यान से बात सुने, Seed कोट जो होता है बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है ये, जो Seed कोट होता है वो क्या होता है, फ्रूट वॉल के साथ में, फ्रूट वॉल के साथ में क्या कर जाता है, फ्रूट वॉल के साथ में एसोसिएशन शो करता है। जो Seed कोट है और फ्रूट वॉल है दोनों आपस में मिल जाते हैं, ठीक है, दोनों आपस में मिल जाते हैं, और ऐसे फ्रूट को हम क्या बोलते हैं, ऐसे फ्रूट को हम बोलते हैं कारियोप्सिस फ्रूट। क्या बोलते हैं, कारियोप्सिस फ्रूट बोल देते हैं, ठीक है बेटे, ये बात समझ आई। कारियोप्सिस फ्रूट क्या है, जिसके अंदर Seed कोट और जो फ्रूट वॉल है जो दोनों क्या हो जाती हैं, मिल जाती हैं, ठीक है। जब वो दोनों मिल जाएँगी, ठीक है, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा कि जो दोनों मिल जाएँगे तब हम लोग उस फ्रूट को क्या बोलेंगे, उसे हम कारियोप्सिस फ्रूट बोल देंगे, ठीक है, जो कि एग्जांपल भी दिया गया है, इसका डायग्राम भी है एनसीईआरटी के अंदर, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं कि जो वाटर, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं जैसे पॉलिनेशन है, जैसे क्या है पॉलिनेशन है, ठीक है। पॉलिनेशन अगर हम लोग बात करते हैं कि एक्सेप्ट हाइड्रो, जिनके अंदर क्या होती है, हम लोग बात करें कि उसके अंदर, जिसके अंदर वाटर की नीड होती है पॉलिनेशन के अंदर, अगर हम लोग उन प्लांट्स की बात ना करें, ठीक है, तो पॉलिनेशन के अंदर वाटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। अगर हम लोग उन प्लांट्स को एक्सक्लूड कर दें जहाँ पर वाटर के थ्रू पॉलिनेशन होता है, अगर हम लोग उनको हटा दें तो पॉलिनेशन के अंदर जो है बेसिकली वाटर की नीड नहीं होती ज़्यादा, ठीक है, और ना ही फर्टिलाइजेशन के अंदर, ना ही फर्टिलाइजेशन के अंदर वाटर की नीड होती है, ठीक है। लेकिन बेसिकली जो Seed है, जो Seed फॉर्मेशन है, ध्यान से बात सुने, Seed फॉर्मेशन के अंदर वाटर की नीड होती है। Seed फॉर्मेशन के अंदर क्या होती है, वाटर जो होता है वो एसेंशियल रोल प्ले करता है। अगर वाटर नहीं मिलेगा तो Seed नहीं बनेगा, ठीक है बेटे। अब ध्यान से बात सुने, जब Seed बन जाता है, वाटर के ही एक केस की हम लोग और बात करते हैं, जब Seed बन जाता है ना, Seed के बनने के लिए वाटर ज़रूरी है, लेकिन Seed बनने के बाद में Seed क्या करता है, ओव्यूल जो होता है एक्चुअल के अंदर, वो वाटर को रिड्यूस कर देता है, वाटर का जो कंटेंट है उसको रिड्यूस कर देता है, ठीक है। जब वो वाटर के वाटर का जो कंटेंट है उसको रिड्यूस कर देता है, ठीक है, तो उसका जो वेट है या मास है वो बहुत कम रह जाता है, ठीक है। उसके मास का लगभग टेन टू फिफ्टीन परसेंट उसके अंदर क्या होता है, मॉइस्चर होता है, ठीक है, Seed के अंदर। और एक्चुअल के अंदर ये कब होता है, जब Seed dormancy के अंदर होता है, जब Seed dormancy के अंदर होता है, इनएक्टिविटी के पीरियड के अंदर होता है, तब उसके अंदर जो वाटर का कंटेंट है बहुत कम होता है, ठीक है। तब हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको इजीली स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। इजीली हम लोग क्या करते हैं, सीड्स को स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग इसको कैसे समझें कि हम लोग जैसे क्रॉप उगाते हैं, ठीक है, और क्रॉप के अंदर बेसिकली होता क्या है कि जो सीड्स हैं, जो सीड्स हैं वो क्या है, हमारी क्रॉप का बेसिस है, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं कि एक बार एक क्रॉप उगाई, उसके अंदर हमने क्या किया, जो सीड्स हैं कुछ एक Seed रख लिए, ठीक है, बाकी क्रॉप को बेच दिया और बाद में उसी Seed को हमने यूज कर लिया, ठीक है। और अगर Seed dormancy के अंदर ना जाए, ध्यान से बात सुने, अगर Seed dormancy के अंदर ना जाए और उसके अंदर जो जर्मिनेट होने की कैपेबिलिटी है वो तभी हो जाए, मतलब Seed बना और जर्मिनेट कर गया, Seed बना और जर्मिनेट कर गया, ऐसा अगर हो जाए तो हम लोग सीड्स को कभी स्टोर ही नहीं कर पाएँगे, ठीक है। आप लोग एक एनालॉजी आप महसूस कर सकते हैं कि हम लोगों के घरों के अंदर जो रसोई होती है, रसोई के अंदर काफी सारी दालें होती हैं। दालों के अंदर क्या होता है कि एक्चुअल के अंदर वो सीड्स ही होते हैं, ठीक है। हम लोग उनको स्टोर करते हैं। कभी ऐसा तो नहीं होता कि हम लोग एक दिन क्या हुआ कि सुबह हुई, हम रसोई में गए और जो जिस बर्तन के अंदर हमने जो दालें थी उनको स्टोर किया था वहाँ से एक नया प्लांट निकल आया हो, ऐसा तो कभी नहीं होता। क्यों? क्योंकि जो सीड्स हैं वो dormancy के अंदर जाते हैं, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा बेनिफिट्स होते हैं ताकि हम सीड्स को स्टोर कर सकें, ठीक है, उनको ट्रांसपोर्ट कर सकें कि जो डिस्पर्सल है उनका वो हो सके, ठीक है। तो dormancy काफी ज्यादा जरूरी हो जाती है प्लांट्स के लिए, ठीक है। Seed dormancy जो है ये काफी ज्यादा जरूरी हो जाती है, ठीक है बेटे। अब जो Seed है एक्चुअल के अंदर ध्यान से बात सुने, जो Seed है, ठीक है, उसके अंदर क्या होता है कि उसकी भी वाइबिलिटी होती है। जैसे हमने क्या बात की थी कि पॉलन वाइबिलिटी की हमने बात की थी, ठीक है, उसी टाइप से जो Seed है उसकी भी क्या होती है, एक वाइबिलिटी होती है, ठीक है। मतलब जो Seed है वो कब तक जर्मिनेट कर सकता है, Seed के पास में जो एबिलिटी टू जर्मिनेट है वो कब तक रहेगी, कितने टाइम पीरियड तक रहेगी, वो उसको वाइबिलिटी हम बोलते हैं, ठीक है।
तो कुछ एक सीड जो होते हैं उनकी जो वायबिलिटी होती है वो कुछ एक मंथ तक ही होती है। अगर उन मंथ के अंदर हमने उसको बो दिया, ठीक है, ज़मीन के अंदर लगा दिया, या हमने उनको अच्छा जो उसको कंडीशन चाहिए वो प्रोवाइड करवा दी, तो वो Seed जर्मिनेट कर जाएगा। लेकिन अगर मंथ, कुछ एक मंथ के बाद में अगर हम लोग उसे वो कंडीशन प्रोवाइड कराते हैं तो वो Seed जर्मिनेट नहीं होगा। तो ये वाइबिलिटी ही ये वो टर्म है जो कि टाइम के ऊपर डिपेंड करती है, ठीक है। कुछ एक के अंदर क्या होती है Seed की वाइबिलिटी कुछ एक मंथ्स के अंदर होती है, कुछ एक स्पीसीज के अंदर, और कुछ एक स्पीसीज के अंदर क्या होती है वाइबिलिटी जो है वो थाउजेंड्स ऑफ ईयर के अंदर भी हो सकती है, ठीक है। जैसे एक प्लांट, ठीक है, Lupinus arcticus, Lupinus, Lupinus arcticus, arcticus, ठीक है। जब आर्कटिक रीजन के अंदर क्या हुआ कि खुदाई की गई, ठीक है, खुदाई की गई, तब वहां से हमें क्या मिले, इसके सीड्स मिले, ठीक है। और कार्बन डेटिंग की तो हमने क्या पता किया कि इसकी जो एज है वो कितनी है, लगभग दस हजार साल पुराने हैं। कितने हैं ये, लगभग टेन थाउजेंड ईयर ये पुराने हैं, ठीक है। और इसके बाद में क्या हुआ कि इनको हमने जो जमीन के अंदर लगाया, ठीक है, या हमने जो कंडीशंस हैं वो प्रोवाइड की, और प्रोवाइड करने के बाद में क्या हो गए, ये Seed जर्मिनेट कर गए, ठीक है। तो काफी ज्यादा ये लंबी वायबिलिटी है कि इतने ज्यादा पीरियड के बाद में भी ये Seed जर्मिनेट होने की पावर रखते हैं, ठीक है। और कुछ एक ऐसे प्लांट्स भी हैं जैसे इसराइल के अंदर एक जगह है डेड सी, ठीक है, उसके पास में एक किंग हेरोड्स पैलेस है, ठीक है, डेड सी के पास में, डेड सी के पास में, डेड सी के पास में एक जगह है King Herod's place, King Herod's place है, ठीक है, हेरोड्स पैलेस है, ठीक है। वहां पर क्या है, जब खुदाई की गई, एक्सकेवेशन किया गया, तो वहां पर क्या मिले हमें, एक प्लांट, एक plant Phoenix, Phoenix dactylifera, Phoenix dactylifera, ठीक है, इसके हमें क्या मिले, डैक्टाइलोफेरा, इसके हमें क्या मिल गए, सीड्स मिल गए, ठीक है। और इन सीड्स की जो एज है वो लगभग 2000 साल तक बताई जा रही है, ठीक है। और इसके साथ में जब हमने इनको क्या किया, सूटेबल कंडीशंस प्रोवाइड की, तब ये क्या हो गए, जर्मिनेट कर गए, ठीक है। तो ये Seed की वाइबिलिटी के केस के अंदर था। तो आज हम लोग इसको चैप्टर को यहीं पे रोकते हैं और नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम क्या करेंगे, इस चैप्टर को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। आप लोग एक काम जरूर करते रहें कि नोट जरूर बनाते रहें, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं वो जरूर याद रखें, ठीक है। और एक्चुअल के अंदर क्या है कि एनसीईआरटी को आप फॉलो करना ना भूलें, ठीक है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम क्या करेंगे, इस चैप्टर को पूरा करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट लेक्चर के अंदर।